डियर स्टूडेंट्स, आज जिस बिंदु पर आज विचार करेंगे वो है Clausius Clapeyron Equation. थर्मोडायनामिक्स में हम उन बिंदुओं पर विचार करते हैं जहां thermodynamical coordinates, pressure, volume, temperature, internal energy और इनमें आपस में क्या संबंध है, एक को बदलने पर दूसरे में क्या परिवर्तन आता है। यदि हम दो प्रावस्थाओं, दो फेजेस के बारे में बात करें जिसमें कि दोनों फेज किसी भी पदार्थ के एक साम्यावस्था में रहते हैं, जैसे अपन पानी को गर्म करते हैं तो बाष्प बनती है और एक बिंदु ऐसा होता है जहां पर पानी और वाष्प एक ही टेम्परेचर पर दोनों साम्यावस्था की अवस्था में रहते हैं। ऐसी स्थितियों में यदि किसी पदार्थ का एक फेज़ से दूसरे फेज़ में जाने पर उसके वॉल्यूम पर हमेशा वृद्धि हो या हमेशा कमी हो, ऐसा नहीं होता है। कभी उसमें वॉल्यूम में वृद्धि होती है, कभी कमी होती है और इन स्थितियों में उसकी लेटेंट हीट के साथ में एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर प्रेशर का और उसके क्वथनांक पर या द्रवणांक पर क्या अंतर आता है, इसके बारे में क्लॉसियस ने, क्लॉसियस और क्लेपरेन ने एक इक्वेशन का निर्माण किया। उसके बारे में आज अपन विस्तार से चर्चा करेंगे। यदि हम किन्हीं दो फेजेज पदार्थ तीन अवस्थाओं में पाए जाते हैं और वो पदार्थ सॉलिड, लिक्विड और गैस की अवस्थाओं में पाए जाते हैं, तो जब प्रावस्था संतुलन होता है तो उसे अवकलीय गणित रूप में यदि अपन प्रस्तुत करते हैं तो उसे हम Clausius Clapeyron Equation कहते हैं। आप इस चित्र को देख रहे हैं जिसमें हमने प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में एक दो प्रावस्थाओं के लिए ग्राफ को प्रदर्शित किया है। टेम्परेचर को एक्स अक्ष पर लिया गया है और प्रेशर को वाई अक्ष पर लिया गया है। यहाँ जो कर्व दिखाया गया है ए बी सी से, वो दो प्रावस्थाओं के संतुलन की अवस्था को प्रदर्शित करता है। यदि हम बी और सी बिंदुओं पर विचार करें तो उसके लिए माना कि बी बिंदु पर टेम्परेचर, प्रेशर और टेम्परेचर का मान पी और टी है और सी बिंदु के लिए उसका मान बढ़कर के टी प्लस डेल्टा टी और पी प्लस डी पी हो जाए, तो ये स्पष्ट है कि यदि हम गिब्स फंक्शन के बारे में बात करें तो जो गिब्स फंक्शन है वो फ़ेज़ ए से ऊपर वाले कर्व में यानी कम प्रेशर पर अपन देखते हैं कि जी वन का मान जी टू से कम होता है और इसे हम फ़ेज़ वन कह सकते हैं। G one is equal to G two यानी गिब्स फ़ंक्शन जिस बिंदु पर समान होता है उस रेखा को हम फ़ेज़ इक्विलिब्रियम की पोजीशन कहते हैं। और जब जी वन का मान जी टू से अधिक हो जाता है तो पदार्थ फ़ेज़ टू की अवस्था में होता है। साम्यावस्था और सह अस्तित्व के लिए जब फ़ेज़ वन और phase two along curve A B C ये दोनों के लिए गिब्स फ़ंक्शन का मान समान होना चाहिए। जैसा कि प्रदर्शित किया गया है कि G one is equal to G two, तो बी बिंदु पर और सी बिंदु पर गिब्स एनर्जी का मान समान होना चाहिए, यानी यहाँ पर और यहाँ पर दोनों बिंदुओं पर मान समान होगा। तो जी वन पर क्या है कि G one is the function of T and P at B and G two is also the function of T and P. तो G one T P is equal to G two T P, equation number one है ये, और यहाँ ये बी बिंदु के लिए लागू है। सी बिंदु पर यदि विचार करें तो यहाँ गिब्स फ़ंक्शन का मान इससे अलग होगा, क्योंकि गिब्स फ़ंक्शन का मान टेम्परेचर और प्रेशर पर डिपेंड करता है। तो यहाँ के लिए हमने T plus डी टी और P plus D P temperature और प्रेशर माने हैं, इसलिए इस बिंदु C के लिए G one T plus delta T P plus delta P is equal to G two T plus delta T और P plus delta P होगा। अब यदि ताप दाब परिवर्तन में गिब्स फंक्शनों में परिवर्तन मान लीजिए अपना कितना हुआ, यहाँ से डी जी वन था और ये डी जी टू हो गया, तो ये डी जी वन और डी जी टू निकालने के लिए अपन क्या करेंगे कि G one T plus delta T plus P plus delta P, तो यहाँ से यहाँ तक कितना अंतर आया, वो डी जी वन का अंतर आया, तो हम ये मानेंगे कि G one plus D G one हुआ। इतना ही अंतर यहाँ सी बिंदु पर होगा, तो यानी G two T plus D T P plus D P is equal to G two plus D G two, अर्थात डी जी वन और डी जी टू बी से सी बिंदु पर जाने में जो गिब्स फ़ंक्शन में अंतर आएगा वो दोनों बिंदुओं के लिए समान होगा। और इन इक्वेशन तीन और चार से अपन देख सकते हैं कि D G one is equal to क्या होगा, डी जी टू। यहाँ जो जी है वो एनर्जी आ, किसी भी स्टेट की एनर्जी को यदि उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स से भाग दे दें तो अपन जी आई का मान capital G I upon N I लिख सकते हैं, जहाँ जी गिब्स एनर्जी फ़ंक्शन है किसी भी आई प्रावस्था के लिए, यानी चाहे अवस्था वन हो चाहे टू हो।
इसका अर्थ क्या हुआ कि G is equal to कितना होता है, E plus P V minus T S. तो E one E I plus P V I dash minus T S I dash और डिवाइड कर दीजिए आप उसमें टोटल नंबर से एन आई से। तो G I is equal to कितना हो जाएगा, E I upon N I plus P V I dash upon N I minus T S I dash upon N I. तो जी आई इसको हम एनर्जी पर यूनिट मोल कह सकते हैं। तो इसमें नंबर ऑफ मोल्स एन थे तो उसको हमने हटा दिया, तो जी आई इक्वल टू कितना हो जाएगा, एप्सिलॉन आई। हमने यह मान लिया कि epsilon I is the energy per unit molecule. So this is P V I dash upon N I. So इसको हमने पी बार मान लिया and this is P bar V I minus T S I. यहाँ पर V I is equal to हमने माना है V I dash upon N I और S I is equal to माना है S I dash upon N I. तो डी जी आई का जो मान है, यदि हम इसको डिफ्रेंशिएट करें इक्वेशन सिक्स को, तो we will get D G I is equal to D E I plus P D V I plus V I D P minus T D S I minus S I D T. इस इक्वेशन में ये जो डी ई आई और प्लस पी डी वी आई, ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स से टोटल एनर्जी को डिनोट करता है। Total energy means D Q is equal to D epsilon I plus P D V I, और डी क्यू आई अपन पढ़ चुके हैं कि it is equal to T D S I. तो ये दोनों टर्म्स मिलकर के टी डी एस आई बनाएंगी, जो टी डी एस आई से इससे कैंसिल हो जाएगा और कैंसिल होने के बाद अपने पास दो टर्म बचेंगी, एक वी आई डी पी और एक एस आई डी टी. इसलिए डी जी आई का मान V I D P minus S I D T के बराबर होगा, जैसा कि इक्वेशन सेवन में आपको दिख रहा है। यदि हम D G one is equal to D G two माने तो ये दोनों स्टेट्स के लिए जो चेंज है वो बराबर होता है, तो हम उसमें आई की जगह वन और टू लिख सकते हैं। That is V one D P minus S one D T is equal to V two D P minus S two D T. D T के फैक्टर्स को अलग और डी पी के फैक्टर्स को यदि हम अलग करें तो we will get S one minus S two D T is equal to V one minus V two into D P, और D P upon D T is equal to क्या हो जाएगा आपका S one minus S two upon V one minus V two, that is change in the entropy divide by, uh, change in volume. तो ये जो इक्वेशन है वो प्रेशर और टेम्परेचर के रिलेशन को एंट्रोपी बढ़ने, वॉल्यूम बढ़ने और घटने पर आपके क्वथनांक और द्रवणांक में क्या अंतर आएगा इस बात पर डिपेंड करेगी।
ये समीकरण हमारी Clausius Clapeyron Equation कहलाती है और ये संतुलन वक्र पर पदार्थ की दोनों प्रावस्थाओं के सह अस्तित्व में होती है और प्रावस्था परिवर्तन के समय ऊष्मा का अवशोषण या उत्सर्जन होता है, जिससे पदार्थ की हम क्या कहते हैं, गुप्त ऊष्मा कहते हैं, and it is denoted by L. तो ये कह सकते हैं कि इसको यदि हम मल्टीप्लाई करें तो N into S two minus S one यहाँ से is equal to D Q one two upon T. D Q one two upon T क्या होता है, that is the energy absorbed और energy released in case of change in phase, and that is L one two upon T, क्योंकि एक टेम्परेचर पर जितनी एनर्जी अवशोषित या उत्सर्जित की जाती है जिससे कि पदार्थ का अवस्था परिवर्तन हो जाए, यानी सॉलिड से लिक्विड या लिक्विड से सॉलिड, लिक्विड से गैस या गैस से लिक्विड बनाने में जो एक ही पर्टिकुलर टेम्परेचर पर बिना टेम्परेचर के परिवर्तन के जो एनर्जी अवशोषित या उत्सर्जित होती है उसे हम पदार्थ की क्या कहते हैं, लेटेंट हीट कहते हैं। इसलिए यदि हम S two minus S one का मान यहाँ रखें तो D P upon D T is equal to क्या होता है, L one two upon T, और इसका मान क्या हो जाएगा, N into V one minus V two. तो ये N into V one minus V two क्या है, that is the change in the volume, that is समीकरण टेन क्या कहलाता है, गुप्त ऊष्मा के पदों में Clausius Clapeyron Equation कहलाता है। तो मेन इक्वेशन अपनी कौन सी हुई, D P upon D T is equal to S one minus S two upon V one minus V two, that is called Clausius Clapeyron equation. और यदि हम किसी पर्टिकुलर पदार्थ के लिए लेटेंट हीट की टर्म में इसको लिखना चाहते हैं, then it is D P upon D T is equal to L one two upon N into V one minus V two into T होगा। अब हम इसकी एप्लीकेशन के बारे में थोड़ा सा विचार करें कि क्वथनांक पर दाब का क्या प्रभाव होगा। ठीक है, तो क्वथनांक क्या होता है, एक फेज लिक्विड से गैस में जब चेंज होता है तो वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर जिस पर कि वो ऊर्जा, वो पदार्थ द्रव से गैस में बदलता है, तो क्या होगा, द्रव से जब गैस में बदलेगा तो उसके वॉल्यूम में वृद्धि होगी। It means कि there is increase in volume. अब अब देखिए यहाँ पर डेल्टा we जब पॉजिटिव है तो क्या होगा, डेल्टा we positive होने पर यहाँ देखिए डेल्टा we positive है, L one two latent heat है, टेम्परेचर टी पॉजिटिव है, तो इन इसका मान क्या आएगा, ये D P upon D T is positive, positive D P upon D T is positive. तो प्रेशर जब बढ़ा रहे हैं तो डी पी का मान कैसा हुआ, पॉजिटिव, पॉजिटिव हुआ तो डी टी का मान भी पॉजिटिव होना चाहिए, तभी ये संख्या पॉजिटिव हो सकती है। और ऐसी स्थिति में क्या होगा कि हम जब प्रेशर बढ़ाएँगे तो क्वथनांक का मान भी बढ़ जाएगा।
जब वॉल्यूम बढ़ता है तो प्रेशर बढ़ाने पर क्वथनांक या गलनांक का मान बढ़ता है, और जब वॉल्यूम कम होता है तो प्रेशर बढ़ाने पर क्वथनांक या गलनांक का मान कम होता है। इसको हम इस तरह से समझेंगे कि जैसे बर्फ है, बर्फ को जब पिघलाते हैं तो बर्फ का वॉल्यूम कैसा हो जाता है, कम हो जाता है, यानी पानी कम मात्रा, पानी का वॉल्यूम बर्फ के वॉल्यूम से कैसा हो जाता है, कम हो जाता है। तो यहाँ यदि अवस्था परिवर्तन की बात करें अपन तो dV का मान कैसा हो जाता है, negative, that is dP upon dt becomes negative. तो जब dP upon dt negative है तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ा रहे हैं तो टेम्परेचर कैसा होगा, कम होगा। टेम्परेचर कम होगा, it means कि प्रेशर बढ़ाने पर जो गलनांक है उसका मान कम हो जाता है। और इस तरह से ये विशेष तौर से प्रेशर को, प्रेशर का क्या इफेक्ट होगा आपके बॉइलिंग पॉइंट पर, मेल्टिंग पॉइंट पर, उसको निकालने के लिए Clausius Clapeyron Equation काम में ली जाती है। Now we shall discuss about the तरल पदार्थ की प्रावस्था का रूपांतरण त्रिक बिंदु। त्रिक बिंदु वो होता है जहाँ पर पदार्थ की तीनों स्टेट सॉलिड, लिक्विड और गैस को एग्जिस्टेंस में रहती हैं। यानी इस बिंदु पर जो कि यहाँ ओ पर दिखाया गया है, ओ बिंदु को देखिए आप, ओ बिंदु पर किसी भी पदार्थ की तीनों अवस्थाएँ साम्यावस्था की स्थिति में रहती हैं। यहाँ ए ओ सी स्टेट यानी जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं और प्रेशर भी बढ़ाते हैं तो ये कौन सी स्टेट होती है, आपकी गैसियस स्टेट होती है। सबसे कम वॉल्यूम कहाँ होता है, सबसे ज़्यादा प्रेशर होता है, so it is solid state, जो कि आपके ए ओ बी से दिखाया गया है। और बी ओ सी की स्टेट में ये कोई भी पदार्थ वो लिक्विड स्टेट में होता है। Now we shall understand कि ए ओ के अलोंग जब अपन जाएँगे इस बिंदु के अलोंग तो यहाँ पर सॉलिड और गैस दोनों को एग्जिस्ट करती हैं और दोनों ही साम्यावस्था में होती हैं। जब ए से ओ की ओर जाते हैं तो सॉलिड और गैस एक ही साथ साम्यावस्था की अवस्था में होती हैं। ओ और we curve के साथ में सॉलिड और लिक्विड साम्यावस्था की अवस्था में होती हैं तथा ओ और सी के अलोंग लिक्विड और गैस स्टेट साम्यावस्था की अवस्था में होती हैं। यदि हमें वेपर प्रेशर का कैलकुलेशन करना हो तो हम Clausius Clapeyron Equation को ही काम में लेते हैं और हम इक्वेशन जो आपकी 11 है, 10 है, सॉरी 10 को हम dP upon dt is equal to L upon T into V two minus V one, अब V1 तो मान लीजिए लिक्विड का वॉल्यूम है और V2 किसका है, गैस का। वेपर प्रेशर निकालने के लिए अपने क्या करना पड़ेगा कि हम जो है वेपर्स के रूप में लिक्विड को चेंज करते हैं। So V2 is very very greater than V1, तो we can neglect the quantity V1 in this equation 11 and our equation becomes dP upon dt is equal to L upon T into V2. Now we can treat, हम क्या कर सकते हैं इसको, चूंकि इसका बहुत बड़े, अ, वॉल्यूम में प्रसारण हो जाता है और इनके आपस के अणुओं में ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं होता जैसा कि हम गे-, आइडियल गैस के लिए मानते हैं, तो हम यहाँ आइडियल गैस इक्वेशन को काम में लेते हुए हम उस जब गैसियस अवस्था में हो जाता है, जब वेपराइज्ड हो जाता है कोई पदार्थ, तो हम उसको आइडियल गैस के रूप में मान सकते हैं और उस स्थिति में P V two is equal to क्या होगा, R T. Now D P upon D T is equal to V two का मान यहां से रख दीजिए आप, तो आर टी अपॉन पी, तो ये क्या हो जाएगा L P upon R T square. अब D P upon D T इसको इंटीग्रेट करना है तो D P upon P L upon R T square D T, और इसको इंटीग्रेट कर दीजिए तो you will get log P is equal to minus L upon R T plus constant. अब मान लीजिए एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर वॉल्यूम का मान वेपर के लिए कितना था, पी जीरो था, तो ये कांस्टेंट कैन बी कैलकुलेटेड, यहाँ टी इज इक्वल टू जीरो रख दीजिए तो log P, log P zero is equal to constant आ गया, log P zero is equal to constant यहाँ रखेंगे तो क्या आ जाएगा log P upon P zero is equal to minus L upon R T, और लॉग का एक्सपोनेंशियल लेंगे तो we will get P upon P zero is equal to E की power minus L upon R T. ये इक्वेशन जो 13 है वो वाष्प दाब की एल तथा टी, टी पर निर्भरता को व्यक्त करती है। So we can calculate the vapour pressure by knowing the value of L and T in case of change from liquid to, uh, gaseous state. Thank you, and again we will meet with another, uh, lecture, uh, जिसमें हम ऊष्मा भंडार के संपर्क में जब निकाय अनियत आयतन वाले निकाय के लिए संतुलन प्रतिबल निकालेंगे और we will discuss about the Helmholtz free energy. Thank you.